हलो गुड मॉनिंग आज मैं सबसे पहले आपको यहां का वैदर दिखाती हूं आज दो दिन के बाद मौसम ठीक हुआ है और हाइटो में गिरी हुई है बरफ और हलके हलके बादल भी है और यह है रोडू का एरिया और यह है खड़ा पथर का एरिया और हाइटे बलकुल और आज है नवरात्रे तो आप लोगों को सबसे पहले नवरात्रों की हारदिक शुब काम नाएट तो आज मैं जा रही हूं मंदिर तो चलिए आपको भी ले चलते है तो आज मेरे साथ जा रहे है सौनू जिनको मैं आपको थुड़ी देर कवाद मिलाओंगी अब हम घर से निकल चुके है और अब आता है जंगल वाला रास्ता तो जंगल वाले रास्ते मैं आती है चड़ाई तो इसलिए मैं आप से बात नहीं कर पाऊंगी तो आप से मिलती हूं मैं थोड़ी देर के बाद अब हमारा जंगल वाला रास्ता हो चुका है खतम और अब हम पहुंच है बगीचे में और यह भीचा है हमारे पुरोसियों का और इसके बार अभी आएगी रोड रोड़ से अगर हमें लिफ्ट मिली तो हम लिफ्ट inadine Carr proverb उैब में अगर में मैं नकल चुकर है और में रोड नसी यह उसमें बबत नहीं सब इस नहीं ले रहे होगे अब हम कच्छे रोड में पहुंच GAFA और आप को बहुत भजन भी त्याज दे रहे होगे हो जुज़े हम जा रहे है मंदिर जेले आज बहुत दिनों के बाद नों बाधि मंदिर जा रहे हैं कहीं बाखार भी निकलैंて बहुत टाइम के बास इकठी है अब पहुंच गया है हम मंदी के पास और चलिए आपको मैं माता के दर्शन करवाती हूं मातरान जय है मातरान आपको गच्छ गच्छ आपको गच्छ आपको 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 आप हमने दर्शन कर लिये हैं और मंदिर के पास से कुछ भी इस तरह का नजर आता है यह है चाजपूर का एरिया सामने है पार्ठाना मांदल और साथ में ही है रोड का एरिया और उपर प्यारी प्यारी बादल और यह है साथ में शिम मंदिर और साथ में ही है मातारानी का मंदिर और सामने पार है खठासु और बर्थाटा और आस्मान में है प्यारे प्यारे बादल और यह है यग्यभवन जिस पर जंडी लगी हुई है और यहाँ पर चली हुई है अभी मीटिंग और साथ में ही है यह मातारानी का मंदिर मैंने आपसे मातारानी के भी दर्शन करा दिये आपसे मातारानी का मंदिर मातारानी के भी दर्शन करा दिये नमस्ते जी और टिक टाग नमस्ते जी और नमस्ते जी और टिक टाग अगा तो दो में रूँंगी नहीं नामाहा है यूं माहां। ओम् पावनतनिय कंकतं एल्णमंगलह मौराथेरो पारामलकं पियासा द्रेवत वोच्वतः यहांकि एवावावावा आपकेर्णियासा, जोढू लिगा है वुद्सटुनना सिर्वधार्णियास। मंदीर के बाहर पहले नवरात्रे में आई और मुझे यहां पर मिली नए चीज देखने को वो है मंदीर के बाहर की पूजा जो कि मुझे बहुत अच्छी लगी मैंने आपको भी दिखाया कि मंदीर के बाहर पहले पूजा हुई उसके बाद भोग की पूजा हुई भोग की पूजा करने बाद लोगों को भोग बांटा गया और इस मंदिर को लोग बहुत ज़्यादा मानते भी है लोग दूर दूर से इस मंदिर के दर्शन करने आते है इस माता को नगर कोटी की माता कहा जाता है मंदिर के पास से वियू भी बहुत अच्छा नजर आता है, शायद जो मैंने आपको वियू दिखाया आपको पसंद आया होगा क्या कर रहे हो, मैं सबजी तोट रहे हूँ, इसे मेरे हाथ ही सारे ख्राब होगी तेस्टी बनती इसकी सबजे अभी तक तो पाई है अब फर्स्टाइम प्राइब देखते है कैसी बनती है एक्सपीदेन साब कि शासीयर क्या जाएगा अगर अच्छी बनेगें प्रदीर प्रदू दो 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 जो जो डोड़ना नहीं निया काम दे देदाना आप उसको ठीक है अब चल पड़ी है हम वापिस और क्योंकि हमें किसी के घर जाना है तो आदे रास्त तक ये दी दीवी हमारे साथ आ रहे है हम यहाँ पर किसी के घर बैठे हुए थे और अब जा रहे हैं हम पंचायद के पास क्यूंकि वहाँ पर भी हमारे पास थोड़ा सा कुछ काम है आपको क्या मिला है जी बूट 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 के मारे मेरी जान निकल रही है चल पड़े है हम वापिस और मेरे साथ है यह है अमीता और भी लोगों को दिखाती हूँ आपको मेरे साथ कौन-कौन है रुको अब आपकी चल पड़े हम घर घर चल पड़े न अब यह है सोनी का और साथ मैं शनु हम है चार और यह रही है अल कि बीटे यह तेखो रास्ते पे हमें मिली है गुछी कि अभागदार है देखो, दूसरी गुच्छी, अब हम सब लग गए गुच्छी अडुनिए छेक एक देखो या अबने, ये धिखी ये अफने, ये धिकिये ये, अपर कोमिल गई मिल गई, ये इनको ये नही नहीं देखी मिल को लो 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 निकालो और मेरे को दिखे यहाँ वह बड़ी गुड़ कौन था यहाँ एक पार को थाली आपका निकालो यहाँ देखो पिछे दो मेरे को आर यहाँ देखना इसमें और भी है यह यह आपकी है शुकर है यह मिलगी अच्छ मैं तो आपको आपकी हैं यहाँ मेरे को भी मिलगी आप एक एक यह देखो मेरे को मिलगी यह गुछी सोनो की मैं निकाल दिक शणो कितने मिले? तेरा और सोनॉ मुझे मिले आठ एपको? 10 10 पे यह उपको तब तब आपसे जादा तो शनु को मिली और मेरे को मिली एक उच्छी अब मैं पहुंच चुकी हूँ घर और आज कुछ इस तरह का था मेरा ये दिन मेरी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें शेयर करें अगर आप इस चैनल पर नए है तो इसे सब्सक्राइब करना मुले थैंक्यू थैंक्स पर वाचिंग